और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। आए दिन चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर नया नया अपडेट आता रहता है। बहुत सारे मिस इन्फॉर्मेशन जो है वो फैलाई भी जा रहे हैं। इंडियन मीडिया से भी, पाकिस्तान की मीडिया से भी। कहा तो यही जा रहा है कि Team India जो है पाकिस्तान नहीं जाएगी किसी भी हालत में। इंडिया टुडे ने, स्पोर्ट्स तक ने, पीटीआई ने, एएनआई ने, तमाम जितने भी वेबसाइट्स, न्यूज़ एजेंसीज और न्यूज़ चैनल से वो लगातार इसी चीज़ को लेकर बात कर रहे हैं कि भाई Team India जो है वो हर हाल में, किसी भी हाल में पाकिस्तान नहीं जाएंगे। लेकिन जब राजीव शुक्ला से ये सवाल किया गया कि इस समय Team India या बीसीसीआई का क्या स्टैंड है, क्या Team India जाएगी वहाँ पर, तो इस पर राजीव शुक्ला का बयान आया है कि अभी तक किसी भी सोर्सेज से ये तो पता नहीं लग पाया है कि Team India वहाँ पे जाएगी या नहीं जाएगी। सरकार के इन्फॉर्मेशन का अभी भी हम लोग वेट कर रहे हैं, उनके सिग्नल का वेट कर रहे हैं। जब तक वो सिग्नल नहीं देने वाले हैं तब तक कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। हाँ, अगर आप किसी मंत्री के पास जाएंगे, उनके मुंह में माइक डालेंगे, तो वो तो यही बात बोलेंगे ना कि जो हमारी सरकार बोलेगी, जो हमारा ऊपर वाले लोग हैं वो अगर बोलेंगे तो सही बात है भाई, हम जाएंगे वरना नहीं जाएंगे। तो अभी फ़िलहाल जो है किसी भी तरीके के इंफॉर्मेशन से दूर रहिए, चाहे पाकिस्तान की मीडिया से हो, चाहे इंडिया की मीडिया हो, सब टीआरपी के लिए एक दूसरे के ख़िलाफ़ कई कई चीज़ें वो बोल रहे होते हैं और ये चीज़ें फैला रहे होते हैं। Champions Trophy में अभी भी पाँच या छः महीने का टाइम बचा हुआ है। I am not saying कि Team India पाकिस्तान जाएगी, जो सरकार का फैसला होगा, मैं भी बोल रहा हूँ वही होगा, लेकिन सरकार का फैसला अभी तक हुआ ही नहीं है। जब ऊपर से कोई ख़बर ही नहीं आई है, कोई ख़बर ही नहीं आई है, तो आप ये चीज़ कैसे कह सकते हैं कि भाई Team India जो है वो पाकिस्तान जा, नहीं जाने वाली है। तो अभी चीज़ों को रखा जाए मेरे ख़्याल से, फ़िलहाल थोड़ा सा ना धीमा कर दिया जाए, और जितना ज़्यादा मीडिया वर्सेस मीडिया होगा उतना ज़्यादा दिक्कत होगा, क्योंकि मैं ये देख रहा हूँ पाकिस्तान की मीडिया लगातार हिंदुस्तान को धमकियाँ देने लगे हैं कि भाई नहीं आओगे तो ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, कोई बात नहीं है, ऐसी बात नहीं है। ये सब चीज़ें पाकिस्तान की प्रतिष्ठा पर आ, उनका जो स्टैंड होने वाला है, जो अगर अच्छा भी मन में होगा ना ये न्यूज़ सुन के, हमारी सरकार सीधे बोलेगी भाई नहीं भेजना है, ईगो में आके। तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान की मीडिया को तमाम चीज़ों से दूर रहना चाहिए। बड़ी बड़ी बातें, बड़ा पाव खाते वाला हाल नहीं करना चाहिए कि अभी आप बड़ी बड़ी बातें कर लियो फिर वही है थूक के चाटना पड़े, ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। लास्ट टाइम एशिया कप में हुआ था, एशिया कप में भी तब नजम सेठी थे उस टाइम, उस टाइम क्या हुआ था, नजम सेठी के टाइम में भी सेम चीज़ें हुई थी। पाकिस्तान की मीडिया बड़ी बड़ी बातें, बड़ा पाव खाते वाला हाल कर रहे थे, और आखिरकार में हुआ क्या, चार मैच पाकिस्तान को मिला, बाकी के सारे मैचेस जो है आपको कोलंबो में करवाने पड़े।
श्रीलंका में करवाने पड़े। तो यही चीज़ें हैं। अभी आप बड़ी बड़ी बातें कर लोगे, लेकिन जब चीज़ें आएंगी, जब बीसीसीआई के साथ बैठक होगी, जब आईसीसी के साथ बैठक होगी, तो आपको पता ही नहीं चलेगा। वहाँ पे सीधा जाके यही बोल देंगे कि भाई हमें नहीं जाना, हमारी सरकार बोल रही नहीं जाना। तो आईसीसी बीच का रास्ता निकालने वाली है और बीच का रास्ता क्या निकलेगा आप सभी को पता है। और अगर आप ये बोल रहे हैं कि इंडिया बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बीसीसीआई बहुत ज़्यादा पावरफुल है, हाँ तो भाई हम हैं पावरफुल, हमारा मन नहीं करेगा तो नहीं जाएंगे। आपको श्रीलंका को लेकर जाना है तो आप लेकर जाइए, लेकिन अभी से ही तरह तरह की बातें मैं देख रहा था पाकिस्तान के यूट्यूब चैनल पे बड़ी बड़ी बातें लिख रहे हैं, नहीं जाओगे तो श्रीलंका मजाक उड़ा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। इससे होता क्या है ना कि अगर मन में किसी का आने का भी होगा ना, वो भी नहीं आएंगे, बोलेंगे क्या है इतनी इतनी बातें तो तुम कर रहे हो। तो मेरे ख्याल से इन तमाम चीज़ों को जो है अभी छोड़ देना चाहिए। आप जितना मिस इन्फॉर्मेशन फैलाओगे उतना ही ज़्यादा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को नुकसान होने वाला है। चैंपियंस ट्रॉफी में अभी भी छः महीने का टाइम है, नेक्स्ट मंथ श्रीलंका में बैठक होना है, तब तक का आप वेट करें। बाकी जितनी भी खबरें कोई दे रहा है उस पर ज़रा सा भी विश्वास ना करे। अच्छा, एक और ख़बर आ गई है, अब अफ़गानिस्तान वाले बोल रहे हैं हम भी नहीं जाएंगे, इनका अलग चल रहा है। अफ़गानिस्तान के सारे खिलाड़ी पीएसएल खेल रहे हैं, अब बोल रहे हैं हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे due to security reasons. Afghanistan में खुद बम बम फूटता रहता है ये दिन, वो बोल रहे हैं कि हम नहीं जाएंगे ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस। ये तो और ज़्यादा हंसी वाला पात्र हो गया। तो अब देखो अभी भी चीज़ें निकल कर सामने आ रही है, साफ तौर पे कुछ नहीं कहा जा सकता है। जैसे ही कोई खबर आएगी हम आपको सबसे पहले रिपोर्ट करने वाले हैं। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।